नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा Himindia education चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग आपके लिए gk के क्वेश्चन लेके आए हैं, जो कि आज post code 877 petrol pump attendant का paper हुआ था, उससे रिलेटेड रहेगी। तो हम लोग इसमें वीडियो में आपके लिए gk के क्वेश्चन सोल्व करने जा रहे हैं ताकि आपको आने वाले पेपरों में ये वीडियो हेल्प कर सके, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा रिपीट किए जाते हैं। तो यही पर्पस होता है हमारा इस वीडियो को लेके आने का कि अगर ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में भी रिपीट होते हैं तो आप इसको हंड्रेड परसेंट सही करके आएँ। तो दोस्तों, इससे पहले अगर किसी ने हमारा Facebook page Himindia education और हमारा YouTube channel Himindia education like subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ इसको लाइक सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपके पास हर वीडियो के, हर paper के अपडेट और हर job अपडेट्स आपके पास पास पहुंचते रहें। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं दोस्तों थर्टीएथ क्वेश्चन से। Total geography area of H P is, Himachal Pradesh का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है कई बार आपको पता ही है कि एग्ज़ाम में पूछा जा चुका है HPSSC के। तो इसका जो एक्चुअल में आंसर है वो है पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर इन तीनों में से किसी भी ऑप्शन में नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो आंसर रहेगा option D, none of these. Next question भी दोस्तों जो बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का, sex ratio of H P as per census 2011 is, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंगुपा, लिंगानुपात है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी नौ सौ बहत्तर। ये दोनों बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन थे दोस्तों। इसके बाद दियोली फिश फार्म पे भी पहले क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, तो इसकी तरफ अब हम चलते हैं। Question number thirty two, Deoli fish farm is located in which district of HP? Deoli मत्स्य पालन केंद्र हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो दोस्तों ये बिलासपुर जिले में स्थित है। Right answer is option A Bilaspur. Question number thirty three, Pangi mountain range is located in which district of HP? Pangi पर्वतमाला हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो दोस्तों आपको पता ही होगा पांगी जो है वो डिस्ट्रिक्ट चंबा में स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Question number thirty four, famous personality Shri Yashpal Sharma belongs to which district of HP? विख्यात व्यक्तित्व श्री यशपाल शर्मा हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित रखते हैं? तो श्री यशपाल जी जो है इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए हमीरपुर। हमीरपुर से ये संबंध रखते हैं। चलते हैं अब, और हमीरपुर में ये जो है भूमपल से संबंध रखते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फाइव की तरफ। Kaleshwar fair is celebrated in which district of HP? Kaleshwar Mela Himachal Pradesh के कौन से ज़िले में मनाया जाता है? तो दोस्तों ये कांगड़ा में मनाया जाता है। Right answer is option A.
Next question thirty six, Phulej festival is celebrated in which district of HP? Phulej त्यौहार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो ये भी बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, ये डिस्ट्रिक्ट सी किन्नौर में मनाया जाता है। Next question thirty seven is Shringting झील हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? Shringting lake is located in which district of Himachal Pradesh? तो श्रिंगटिंग जो लेक है दोस्तों ये कुल्लू में स्थित है। Right answer is option B. चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Question number thirty eight, Trigarta princely state is founded by. Trigarta राजसीय राज्य को संस्थापित किया है। तो दोस्तों ये जो किया है सुशर्मा चंद जी ने किया है। Right answer is option A. Next question is Bilaspur town was found in which year? Bilaspur नगर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो दोस्तों बिलासपुर नगर की जो स्थापना है वो सोलह सौ चौवन ईस्वी में हुई थी। Right answer is option A. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number forty, Ramshahr fort is located in which district of Himachal Pradesh? Ramshahr किला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो रामशहर जो है दोस्तों वे सोलन में स्थित है। सोलन से आप बाया नालागढ़ होके अगर शिमला की तरफ रुख करते हैं तो रास्ते में ये रामशहर किला आता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number forty one, which personality of HP was popularly called Sardar e Jang? Himachal Pradesh के कौन से व्यक्ति को सामान्यतः सरदार ए जंग कहा जाता है? तो दोस्तों सरदार ए जंग की जो उपाधि है वो मेजर मेहरदास जी को दी गई है। Right answer is option B. Question number forty two, Chitkara university is located at which place in Himachal Pradesh? Chitkara विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश में किस जगह पर स्थित है? तो चितकारा विश्वविद्यालय जो है दोस्तों ये कल्लू झंडा में स्थित है। Right answer is option C, जो कि आपके बद्दी के एरिया के आसपास है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अब। Question number forty three, through how many tunnels does Kangra valley railway pass? Kangra घाटी रेलवे मार्ग कितनी सुरंगों से गुजरता है? तो दोस्तों ये जो कांगड़ा घाटी की जो रेलवे सुरंगें है ये दो सुरंगें से होके गुजरती है। Right answer is option B. Next question is which campaign of India has been recently appreciated by the W H O organisation? तो दोस्तों अब करंट अफेयर के क्वेश्चन इस पर आप थोड़ा ज़्यादा ध्यान देंगे क्योंकि ये रिपीट होने के चांसेस थोड़े ज़्यादा रहते हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के paper के टाइम। तो विच हाल ही में विश्व आरोग्य संस्था द्वारा भारत के कौन से अभियान की सराहना की गई थी?
तो दोस्तों इन चारों में से आपको पता होगा जो है खेलो इंडिया की जो है डब्ल्यू एच ओ द्वारा सराहना की गई थी। Right answer is option C. Question number forty five, which country recently exempted import inspection for Indian black tiger shrimps? हाल ही में कौन से देश ने भारत के काला बराग झींग के आयात निरीक्षण से छूट दी? तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी, जापान ने। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Question number forty six, when was the International Day of Banks celebrated by the UN for the first time in 2020? UN ने 2020 में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस कब मनाया? तो दोस्तों ये अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस जो है ये 4 दिसंबर को मनाया गया था। Right answer is option D. Next question is the land attack version of which missile was recently test fired in Andaman and Nicobar? हाल ही में कौन से प्रक्षेपण मिसाइल के थल आक्रमण रूपांतर को अंडमान और निकोबार में प्रयोग कर छोड़ा गया? तो दोस्तों इसमें जो था वो थी ब्रह्मास्त्र मिसाइल को जो अंडमान और निकोबार में इसका प्रयोग किया गया था। Right answer is option A. Next question जो है दोस्तों ये रीजनिंग के क्वेश्चन है, इसके भी हम लोग आप देख सकते हैं कि डिस्कस कर ही लेते हैं। Which is different from the rest. तो आप इसमें से कोई ज़्यादा कुछ है नहीं, वैसे हम लोग आपको इसके डायरेक्ट आंसर ही बताते हैं। इसका जो राइट आंसर रहेगा 48 का वो डी रहेगा, 97 जो है इनमें से अन्य है, और 49 और 49 का बी रहेगा, और 50 का जो है राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। तो आप इसको एक बार खुद से कर लेंगे, बड़ा ही ईजी क्वेश्चन है, इसको ज़्यादा डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही 51 है दोस्तों, जो 51 का राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी रहेगा। नेक्स्ट gk की क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं हम लोग। 52 question is fourth Buddhist council took place at. चतुर्थ बौद्ध संगीति डैश में रखी गई थी। तो दोस्तों ये रखी गई थी डी कुंडला वाहन में। राइट आंसर इज इस ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Who was the founder of Gupta dynasty? Gupta राजवंश के संस्थापक कौन थे? तो गुप्त राजवंश के जो संस्थापक थे वो श्री गुप्ता थे। Right answer is option A. दोस्तों ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, बड़े पहले जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के paper हुए थे आज से 2-3 साल पहले, उसमें जो है ये क्वेश्चन बड़ी बार पूछा तब भी जाता था कि गुप्ता डायनेस्टी की जो खोज है वो किसके द्वारा की गई है। तो दोस्तों आपको प्रीवियस paper जितने भी है वो एक बार रिवाइज ज़रूर कर लेने चाहिए अपने एग्ज़ाम से पहले, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा रिपीट किए ही जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 54, the first and last Muslim women ruler for medieval India was. मध्यकालीन भारत की प्रथम एवं अंतिम मुस्लिम महिला शासक डैश थी। तो दोस्तों ये राष्ट्र महिला शासक जो थी वो थी Razia Sultan. Right answer is option C.
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which Mughal emperor abolish jizya? Jizya tax जो है किसके द्वारा हटाया गया था? तो ये दोस्तों अकबर के द्वारा हटाया गया था। Right answer is option B. Next question की तरफ चलती है। Vernacular press act was enacted in which year? Vernacular press act कौन से वर्ष में अधिनियम हुआ? तो दोस्तों ये अठारह सौ अठहत्तर का बड़ा ही मशहूर वर्नाकुलर एक्ट है, तो ये काफ़ी बार पूछा गया, आप इसका ईयर याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number fifty seven, which was the main leader of Bardoli movement? तो बरदोली सत्याग्रह की जो मूवमेंट है वो किसके द्वारा की गई थी? तो आपको ये पता ही होगा कि ये सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा की गई थी। Right answer is option B. Next question is Karma is a folk dance of which Indian state? Karma कौन से भारतीय राज्य का महत्वपूर्ण लोक नृत्य है? तो दोस्तों ये जो है एमपी का है Karma. Right answer is option A. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which is the biggest planet of solar system? तो सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो जुपिटर इसका जो है राइट आंसर रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लाइमस्टोन इज ए, चूना पत्थर एक क्या है? तो दोस्तों ये भी बड़ा ही इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन है। चूना पत्थर जो है एक सेडिमेंट्री रॉक है। Right answer is option B. चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Question number sixty one, the ozone layer is located within which layer of earth atmosphere? पृथ्वी के वायुमंडल के कौन से स्तर पर आयोन आयोजन ओजोन लेयर जो है वो स्थित है? तो ओजोन लेयर जो है दोस्तों ये स्ट्रेटोस्फीयर में स्थित है। Right answer is option D. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which isopleth denotes equal pressure? कौन सी समान रेखा समान दबाव सूचित करती है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी, आइसोबार जो है कांस्टेंट प्रेशर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number sixty three, north south extent of India is. North south जो एक्सटेंट है दोस्तों ये तीन हज़ार दो सौ चौदह स्क्वायर किलोमीटर है। Right answer is option D. चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Question number sixty four, which is the highest peak of Uttarakhand? Uttarakhand की जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है? तो वो दोस्तों right answer is option A Nanda Devi. Question number sixty five, which is the first corporatised major port in India? Bharat का पहले निगमित मुख्य बंदरगाह कौन सी है? तो दोस्तों ये मुख्य बंदरगाह जो थी वो चेन्नई थी। Right answer is option C. Who was the first chairman of drafting committee of Indian constitution? तो दोस्तों अभी यहाँ से कॉन्स्टिट्यूशन के दो क्वेश्चन पूछे गए हैं।
भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option B, doctor B R Ambedkar. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which is a permanent house of parliament? तो कभी ना भंग होने वाला जो सदस्य है दोस्तों वो राज्यसभा है। और राज्यसभा में हर दो साल बाद एक तिहाई से जो इसके कैंडिडेट होते हैं वो मतलब उनका टेन्योर पूरा होता रहता है और उसके बाद नेट उसमें जो है कैंडिडेटों की सिलेक्शन होती रहती है। तो ये कभी ना भंग होने वाली बॉडी है। लोकसभा का जो कार्यकाल होता है वो पाँच साल के लिए होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number sixty eight, which mirror is used as looking glass? कौन से दर्पण का उपयोग आईने के तौर पर किया जाता है? तो दोस्तों इसके लिए हम लोग प्लेन मिरर का उपयोग करते हैं। Right answer is option A. Question number sixty nine, caustic soda is. तो कोस्टिक सोडा जो है दोस्तों सोडियम हाइड्रोक्साइड को बोला जाता है। Right answer is option C. Next question is scurvy is caused by deficiency of which vitamin? कौन से विटामिन की कमी से स्कर्वी होती है? तो स्कर्वी जो है दोस्तों विटामिन सी की कमी से होता है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी रहेगा। तो दोस्तों इसी के साथ हम यह वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। इसके बाद जैसे ही हमें दूसरा paper भी मिलता है आज के दिन का, तो उसकी भी gk की वीडियो हम लोग आपके लिए बहुत ही जल्द लेके आएंगे, ताकि आपको आने वाले एग्ज़ाम में उससे कुछ ना कुछ हेल्प मिल पाए। तो दोस्तों अगर किसी ने हमारा YouTube channel Himindia education subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपके पास जितने भी वीडियो अपडेट्स हैं वो हमारे पहुंचते रहें। और हर पीडीएफ के लिए आप हमारे Himindia education page को फेसबुक पे लाइक कर सकते हैं। तो thank you for दोस्तों वाचिंग द वीडियो.